Hello everyone, myself Hemant, तुम्हें स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ, वो भी बिल्कुल फ्री सर, एकदम फ्री। सब कुछ मिलेगा, ये नहीं कि एक दो चैप्टर्स पढ़ाने के बाद छोड़ दिया जाएगा, नहीं सर, पूरा मिलेगा। एट लास्ट जब तक एग्जाम नहीं हो जाते सब कुछ कवर अप करवाया जाएगा। आपका काम बस इतना है सर, आना है, पढ़ना है, साथ में बैठना है और मजे से पढ़ के चले जाना है। सर सारे सब्जेक्ट्स अवेलेबल है, ऐसा नहीं कि ओनली chemistry, सब कुछ अवेलेबल है, सब पढ़िए, सब देखिए। सर कहां तक पहुंच गए थे, कल क्या बेहतरीन लेक्चर खत्म किया था बेटा अपन ने। अभी तक chemical kinetics ऑलमोस्ट खत्म पे आ गया है। अरीनियस के सारे क्वेश्चंस जो लग सकते थे activation energy पे, वो खत्म करवा दिए थे। आज बात करना है इसका लास्ट टॉपिक collision theory. क्या सर आज किसको कोलाइड कराने वाले हो, किसको टकराने वाले हो? मैंने कहा आज तो घमासान युद्ध होने वाला है। सॉरी, आज होने वाली है लड़ाइयां, जम के लड़ाइयां होने वाली है। कोलिजन का मतलब तो यही होता है ना सर, कोलिजन का मतलब तो यही है लड़ाइयां। तो मैंने कहा बिल्कुल आज अपन देखेंगे लड़ाइयां, कोलिजन क्या होता है, कोलिजन, उस पे अपन आज बात करने वाले हैं। मजेदार है, करें चालू, जल्दी बताओ यार सर। लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का collision theory, मजेदार टॉपिक है, स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं, निकाल के देखते हैं सर जी क्या होता है। चलिए सर, पहली बात तो अगर मैं collision theory की बात करूं तो सर बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है। आपने पिछले साल केटीजे पढ़ा होगा, काइनेटिक गैसेस थ्योरी करके बोलते हैं, gas theory of kinetic, sorry kinetic gas theory, ऐसा कुछ करके था आपको, था क्या नहीं था? था सर, बिल्कुल था। उसमें आपने देखा होगा, इस साल शायद आप वो फिजिक्स में भी देखोगे, उसमें भी क्या होता है कि सर कोलिजन की बहुत बात करी गई है। प्रेशर अप्लाई करते हैं, कोलाइड करते हैं, एक्सटर्नल प्रेशर होता है, इंटरनल प्रेशर होता है, किस तरीके से कोलिजन होना चाहिए, मतलब वो सारी चीजें अपन आज इसमें भी देखने वाले हैं। काम की चीज है सर, बहुत इंटरेस्टिंग लेक्चर है। और सर लास्ट है, खुदा ना खास्ता यहां से भी क्वेश्चन उठ के आता है, और मैं हमेशा कहता हूं यदा कदा और सर्वदा, अगर आ गया तो क्या करोगे, इसलिए हर टॉपिक को बढ़िया तरीके से पढ़ेंगे, एक तरफा पढ़ेंगे और यहीं पढ़ेंगे, मजा आ जाएगा सर। क्या आ जाएगा? मजा आ जाएगा। करें चालू, चलिए तो सर चालू करते हैं collision theory को। बेसिकली collision theory जो होती है, मैंने आपको बोला ही, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस पे डिपेंड करती हुई चलती है। काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस से काफी कुछ इसकी सिमिलैरिटीज हैं। वहीं से अगर मैं बोलूं एक तरीके से इसका मेन पॉइंट जो हम उठा रहे हैं वो वहीं से उठा रहे हैं, सारी कहानी हम वहीं से बात करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है सर collision theory. आप ये समझते होंगे बस ये लो एक भैया और ये लो एक भैया, टकरा दो भैया, हो गया भैया, ये नहीं है।
सिर्फ ये होता तो बात अलग थी। कोलिजन क्या होगा, किस किस तरीके के कोलिजन होंगे, कौन सा कोलिजन इंपॉर्टेंट है, कोलिजन होने के लिए कौन सी एनर्जी रिस्पॉन्सिबल है, कितनी एनर्जी होनी चाहिए, कोलिजन के बाद क्या होगा। तो सर कई सारे क्वेश्चंस हैं और इन क्वेश्चंस का आंसर कहां मिलेगा, यहां मिलेगा। इसीलिए वीडियो के लास्ट तक जरूर देखना है, आपको मजा बिल्कुल आएगा। अगर नहीं आए तो बात वाली बात, ठीक है, पक्का। चलिए तो सर सिंपल सी बात है, इस थ्योरी को प्रपोज करने वाले थे मैक्स ट्रॉट्स। क्या थे? मैक्स ट्रॉट्स और विलियम लुइस। लुइस वाले मत समझ लेना वो, ठीक है, लुइस बेस और एसिड वाले, विलियम लुइस, इनने इस थ्योरी को प्रपोज किया था, ठीक है। दूसरी बात, based on the kinetic theory of gases. किस पे बेस्ड थी sir? Kinetic theory of gases पे। सर बेसिकली इसका जो काम था वो मैंने आपको अब भी बताया, किस पे था sir? Kinetic theory of gases पे। उसी के इर्द गिर्द ये थ्योरीज चल रही थी, उसी के इर्द गिर्द ये थ्योरीज काम कर रही थी। अब ये थ्योरी क्या बोलती है वो अपन देखने वाले हैं। इस थ्योरी में इसने ये बोला कि आपके पास सर देखो, आपको एक रिएक्शन करनी है। रिएक्शन में होता है रिएक्टेंट, और रिएक्टेंट के से बनता है प्रोडक्ट। रिएक्टेंट से क्या बनता है? प्रोडक्ट। अब इधर बात समझना, जो रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनता है तो रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स होंगे, और रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल ही किसमें कन्वर्ट होंगे? प्रोडक्ट के मॉलिक्यूल में। कॉमन सेंस बोलता है सर। सर तो ये जो रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स हैं ये आपस में क्या करते हैं सर जी? कोलाइड करते हैं। क्या करते हैं सर जी? कोलाइड करते हैं। लेकिन इनका जो कोलिजन होगा वो एक सर्टेन कोलिजन होना चाहिए। सर ये कौन सी बात कर रहे हो कि सर्टेन कोलिजन होना चाहिए, ये कौन सा है? तो मैंने कहा सर कोलिजन कई टाइप के होते हैं। अब मैं चल के जा रहा हूं, कोई मेरे को ऐसे बगल से टक्कर मार के चले आया तो ये भी तो कोलिजन है। मैं चलते जा रहा हूं, जैसे नहीं होता था कभी अपने दोस्त लोग जाते थे लंच वंच में मिले, करे आट, तो वो भी तो कोलिजन है, मार दिया उसको। और कुछ होता तो दौड़ ला के दो लोग भगते आ रहे हैं ऐसे कॉरिडोर्स में, ऐसे मैं ये मान लो यहां से एक भगते आ रहा है, यहां से एक भगता आ रहा है, दोनों आके टकरा जाते थे, आई कोलैप्स, वो भी कोलिजन है। कभी कभी आप क्लास से बाहर निकलते थे, कोई अंदर की तरफ जा रहा था या कोई सामने जा रहा था, उससे टकरा जाते थे, वो भी कोलिजन है। तो सर कोलिजन तो कितने टाइप के होते हैं, क्या सारे कोलिजन महत्वपूर्ण है, क्या सारे कोलिजन इंपॉर्टेंट है? नहीं सर, कुछ कोलिजन इंपॉर्टेंट है, और वो कुछ कोलिजन को क्या कहते हैं वो मैं अभी बताऊंगा। और साथ ही साथ उन कोलिजन के पास with certain amount of energy भी होनी चाहिए। उन कोलिजन के साथ उन रिएक्टेंट्स के पास सर्टेन अमाउंट ऑफ एनर्जी भी होनी चाहिए, तभी वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट होंगे, नहीं तो वो कन्वर्ट नहीं होंगे। हमने कहा ठीक है सर, <clears throat> मतलब बात ऐसी है कि अगर रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है तो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को कोलाइड करना है, पहली बात।
ठीक है। और कोलिजन करते समय उन रिएक्टेंट के पास सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी होनी चाहिए, दूसरी बात। लेकिन तीसरी बात कि वो कोलिजन एरा गहरा नहीं होना चाहिए, वो कोलिजन काम का होना चाहिए। कैसे काम का होना चाहिए सर? वो होना चाहिए इफेक्टिव कोलिजन। क्या होना चाहिए सर? इफेक्टिव। अच्छा सर ये कौन सा वर्ड है? मैंने कहा इस पर रोशनी डालूँगा लेकिन थोड़ी देर बाद। बात समझे? तो अभी तक की कहानी यही है। Collision theory basically based on kinetic theory of gases, first point. Second point की collision theory के अंदर रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स कोलाइड करने वाले हैं with sufficient amount of energy, और वो कोलिजन्स आपके कैसे होने चाहिए? इंपॉर्टेंट कोलिजन होने चाहिए अगर आपको प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना है। बात क्लियर है? एक बार इतना स्क्रीनशॉट लो, फिर अपन आगे की तरफ बात करते हैं। <clears throat> जल्दी लीजिए, जल्दी जल्दी जल्दी, इंपॉर्टेंट बात है भैया, इंपॉर्टेंट है अभी तो। हो गया, हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो चलिए। <clears throat> अब जैसे काइनेटिक थ्योरी में क्या हुआ था, इन लोगों ने रिएक्टेंट को, इन लोगों ने रिएक्टेंट को स्फीयर माना था। क्या माना था? स्फीयर माना था, इस तरीके का शेप माना था रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल को। तो यहां भी हम एक मान के चलेंगे कि रिएक्टेंट मॉलिक्यूल कैसे रहेंगे? स्फीयर रहेंगे, और सर हार्ड स्फीयर रहेंगे। कैसे रहेंगे sir? Hard sphere. Sir sir लेकिन ये हार्ड स्फीयर क्यों रहेगा? मैंने कहा भाई ऐसा ना हो, ऐसा ना हो कि, कि सर बताओ ना, जल्दी बता दो ना कि जब ये टकराए, जब ये टकराए तो पता चला टकराने में, टकराने में एक भाई का गेम लग गया। गेम लग गया मतलब सर वो टूट गया, वो टूट गया। ऐसा नहीं होना चाहिए, टूटता फूटता नहीं है सर, कन्वर्ट होता है, टूटता फूटता नहीं है। तो वही कह रहा है हार्ड स्फीयर होना चाहिए। कैसा होना चाहिए सर? Hard sphere. बात समझ गए? कैसे होने चाहिए? पहली बात तो स्फीयर शेप के होने चाहिए सारे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल, ये सब स्फीयर शेप के। आहा, और, और क्या होने चाहिए सर? हार्ड होने चाहिए। हार्ड मतलब आपस में टकराने पे कोई एक तरीके से ये बोले कि क्षति ना पहुँचे एक दूसरे को, कोई डैमेज ना हो, उस तरीके के लिए। इसलिए हमने उसको अज्यूम किया है क्या सर? Hard sphere. कैसा सर? Hard sphere. दूसरी बात, दूसरी बात, आप जिस भी कंटेनर में इसको ले रहे हैं, मान लो आपने ये कंटेनर में लिए रिएक्टेंट्स, पैक कर दो इनको, छोटे छोटे गोलू बना दो, ये देखो छोटे छोटे गोलू बना दिए।
देख रहे हो? हाँ हाँ, गोलू गोलू, चलो क्या ले लिए सर? गोलू गोलू ले लिए। अब ये देखो, ये जो गोलू ले लिए ये कंटिन्यूअस रैंडम मोशन में होने चाहिए सर। काय में होने चाहिए? Random motion. रैंडम मोशन में मतलब समझ जाओ, मतलब जैसे आप हो तो आपको भैया मैं सिंपल सी बात है डंडा लेके बोलूं कि भगते रहे बेटा, नहीं तो दूंगा मिला मिला के, तो मैं भगते रहूंगा। एक क्लास में बहुत सारे बच्चे ले लिए और आपने बोला कि सब भगते रहोगे नहीं तो सबको ठोकूंगा। आप सब भगने में लगे, जब सब भगने में लगे तो एक दूसरे से टकराएंगे, टकराएंगे तो सर कोलाइड कोलिजन के चांसेस बढ़ते चले जाएंगे। जितना ज्यादा वो भगेंगे उतना ज्यादा वो टकराएंगे, जितना ज्यादा वो टकराएंगे उतना ज्यादा कोलिजन बढ़ेगा, उतना ज्यादा क्या बढ़ेगा सर जी? कोलिजन बढ़ेगा। ये बात याद रखिए, जितना ज्यादा वो टकराएंगे उतना ज्यादा कोलिजन क्या होगा? बढ़ेगा भैया। क्या होगा? बढ़ेगा। हमने कहा ठीक है सर, अच्छी बात है। एक बार देख लेते हैं इन्होंने क्या लिखा है। Reactant molecules are assume to be hard sphere, assume to be hard sphere. कैसे हैं भैया? हार्ड हैं और स्फीयर शेप के। Since molecules are always in the state of random motion, they keeps on colliding with each other. जो आपस में टकराए जा रहे हैं, जो आपस में टकराए जा रहे हैं, और जब तक वो आपस में टकराते रहेंगे या वो रैंडम मोशन में रहेंगे, कोलिजन होता रहेगा। और अगर कोलिजन नहीं होगा सर, कभी जिंदगी में प्रोडक्ट नहीं बन सकता। इसलिए collision is the necessary condition. Sir एक बात हमेशा याद रखिए, जब तक कोई टकराता नहीं है उसकी बात आगे नहीं बढ़ती, चाहे वो निगाहों का टकराना हो, चाहे वो इंसानों का टकराना हो। ठीक है, ठीक है। फिर आपने वो शायरी तो सुनी है, कत्ल करना है तो हमारी आंखों से करो। आगे रहने देते हैं भैया, आगे आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिख दीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में नहीं, कहां पर लिख देंगे, कमेंट सेक्शन में। अपन थोड़ी इधर पे आ जाते हैं। Don't change the topic sir, बिल्कुल I am very शरीफ आदमी, फोकस करेंगे अपन यहां पर, ठीक है एकदम। चलिए, तो कहने का क्या मतलब है भैया कि ये जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स है ये आपस में क्या हो रहे हैं सर, टकरा रहे हैं। और टकरा क्यों रहे हैं? क्योंकि रैंडम मोशन में, रैंडम मोशन मतलब हर कोई भग रहे तेजी में। एक सॉरी, एक कमरे के अंदर है, कहीं भी अगर भगेंगे तो टकराएंगे ही, और जब टकराएंगे तो कोलिजन होगा ही होगा, और वही कोलिजन हम बात कर रहे हैं सर, तो वो कोलिजन हमें देखने को मिल रहा है। क्लियर है यहां तक बात? अब सुनो आगे। A reactant occurs only when the reactant molecule undergoes collision with another. यही मैंने बोला सर, दुनिया की <laughs> याद रखिए सर, याद रखिए, दुनिया की हर रिएक्शन तभी होती है जब रिएक्टेंट आपस में टकराते हैं, चाहे वो टकराना रिएक्टेंट का हो, चाहे वो टकराना निगाहों का हो, कुछ भी हो सर, प्रोडक्ट तभी बनेगा। सर देखो, एक रिएक्शन होने का क्या मतलब है?
आप बताओ जल्दी कमेंट सेक्शन में बताओ, एक रिएक्शन होने का क्या मतलब है? सर रिएक्शन का मतलब तो वही है कि प्रोडक्ट बन जाए, और प्रोडक्ट कब बनेगा सर? जब रिएक्टेंट रिएक्ट कर जाए। और रिएक्शन रिएक्ट कब करेगा? जब रिएक्टेंट कोलाइड कर जाए। तो अल्टीमेटली बात क्या है सर, आप लोग समझ नहीं रहे, बात यही है जब तक रिएक्टेंट टकराएँगे नहीं कोलिजन होगा नहीं। टकरा गए कोलिजन हो गया, काय में कन्वर्ट हो गए? प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गए, प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गए तो क्या हो गई? रिएक्शन हो गई। क्या हो गई सर जी? रिएक्शन हो गई। पक्का? ठीक है, पक्का ना? ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत? अब बात आती है सर, ठीक है आपकी बात मान ली, मतलब कोलिजन इज वेरी इंपॉर्टेंट। मैंने कहा very very important, collision is very very important, मतलब कोलिजन होना जरूरी है। अगर कोलिजन नहीं हो रहा है तो सर भूल ही जाओ बात। तो ठीक है सर मान लेते हैं कोलिजन तो करवाना पड़ेगा, बिना कोलिजन के तो काम नहीं होगा। मैंने कहा ठीक है ठीक है। अब कोलिजन भी दो टाइप का होता है, कोलिजन भी दो टाइप का होता है। देखिए जरा, एक होता है इफेक्टिव कोलिजन और एक होता है नॉट इफेक्टिव कोलिजन। अरे यार अब इसको कहां लिखे, कैसे लिखे? एक काम करते हैं, इस भाई को थोड़ा शिफ्ट करते हैं, ये मान जाएगा। चलो बेटा आप थोड़ा उधर चले। देखो ये दो तरीके के कोलिजन होते हैं, एक होता है इफेक्टिव कोलिजन और एक होता है नॉन इफेक्टिव कोलिजन। सर ये क्या लिख दिया, ये क्या बात है? तो मैंने कहा यही बात तो अब डिस्कस करनी है। सर कोलिजन तो हो गया, लेकिन दमदार कोलिजन, ताकतवर कोलिजन, फायदेमंद कोलिजन कौन सा है? अगर फायदेमंद कोलिजन नहीं हुआ तो काम नहीं हो पाएगा सर। तो यह बात तो याद रखो। और फायदेमंद कोलिजन पता है कौन सा है? नाम में ही है सर, नाम में ही काम है। नाम ऐसा करो कि काम हो जाए, इसलिए उसने नाम ऐसा रखा है। क्या? इफेक्टिव। इफेक्टिव का मतलब यही कोलिजन अपने फायदेमंद के हैं as compare to non effective collision. अभी मैं इसमें रोशनी डालूँगा, सारी पोल अभी नहीं खोलूँगा, अभी तो कहानी बाकी है मेरे दोस्त। चलिए, all the collisions between the reactant molecules are not effective to produce a chemical change. अगर कोलिजन इफेक्टिव हुआ तो केमिकल चेंज हो जाएगा, अगर नॉट इफेक्टिव हुआ तो केमिकल चेंज नहीं होगा। दुनिया की कितनी ताकत लगा लो, कितनी निगाहें मिला लो, कोई काम नहीं बनेगा। मतलब चाहिए तो कैसा है? इफेक्टिव। अगर आपका समय सही है, अगर आपका तरीका सही है, तो सामने कोई भी हो निगाहें लग जाएँगी अपनी, और अगर नहीं है तो फिर तो कुछ नहीं हो सकता सर, फिर कोलिजन होने में दिक्कत आ जाएगी सर, फिर दिक्कत आ जाएगी। बात समझ गए? कोई दिक्कत तो नहीं? एक बार ये पॉइंट्स डिस्कस करेंगे, एक बार नोट डाउन करेंगे, फटाक से स्क्रीनशॉट मारेंगे और अपन आगे की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, जल्दी जल्दी।
जल्दी करेंगे। चलिए हो गया नोट डाउन, कोई दिक्कत तो नहीं कि इफेक्टिव क्या है और नॉन इफेक्टिव कोलिजन क्या है। सर अभी पोल नहीं खुलेगी, धीरे धीरे सब खुल जाएगी, टेंशन मत लो, बस आगे बढ़ो सर, मजा आने वाला है, मजा आने वाला है। देखिए sir, the collision between the reactant molecule is effective only when they acquire a definite amount of energy. Sir देखो ना, आपको सोचो, कभी-कभी मान लो, देखो मान लो ये एक कॉरिडोर होता है, स्कूल के अंदर की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, और ये एक कॉरिडोर होता है, होता है। अब ऐसा समझो यहां पर एक व्यक्ति है, बढ़िया मस्ती में गाना गाते हुए चल रहा है, क्या गाना गाते हुए चल रहा है, तुरुरु तुरुरु तुरुरु, ये काली काली आंखें। यहाँ पे भी भाई एक बढ़िया, ये भी ठीक है, ये भी बढ़िया कोई गाना गाते हुए चल रहा है। अब दोनों बढ़िया जा रहे हैं भाई, जाएंगे ही और क्या होगा, ये देखो। और मान लो इधर पे जैसे ये लोग पहुंचे, कोलैप्स, दोनों टकरा गए, लेकिन दोनों बहुत धीरे धीरे थे, तो जाते थे एकदम, अरे यार क्या देख के चलना चाहिए ना भाई, क्या हुआ, दोनों की स्पीड वेरी स्लो थी, स्लो स्लो स्लो। दोनों कैसे थे सर? स्लो एकदम, ये भी स्लो चल रहा था, बढ़िया गाना गाते हुए इंसान नहीं देखा आपने, बढ़िया मस्त ये ये गाना गाते हुए चलता, बस वैसे ही चल रहे थे दोनों। तो टकराने पे कोई किसी को क्षति नहीं पहुंचाई, आमने सामने टकराए लेकिन बहुत धीरे थे, तो बस क्या हुआ एकदम जाके अरे भाई रुक के थोड़ा हाथ वाथ टच हुए, थोड़ा सा धक्का वक्का लगा, गिरे विरे नहीं, कोई टूटा फूटी नहीं हुई कुछ, ठीक है, ऐसा हुआ। तो यहां पर क्या था, दोनों के पास उतनी अमाउंट की एनर्जी नहीं थी। अब इधर आओ, अब यहां देखो, ये ये है, ये एक आ रहा है, ये इसको पहुंचना है कहां पर, क्लास के अंदर। रिसेस खत्म हो गया दोनों का, दोनों खत्म हो गया, दोनों घूम रहे हैं बहुत तेजी में, बहुत तेजी में घूम रहे हैं दोनों, और भग रहे हैं, कहीं आ रहे हैं हमारी क्लास छूट जाएगी, हमारी क्लास छूट जाएगी। और जैसे ही ये टकराए दोनों के दोनों भैया इधर उधर लेट गए, दोनों के भैया इधर उधर लेट गए, कोलैप्स हो गए भैया, कोलैप्स हो गए, दोनों पड़े हुए नीचे। तो ये था सर एकदम हेड टू हेड कोलिजन और विथ एनर्जी के साथ, दोनों पड़े हुए, एक इधर पड़ा, एक इधर, एक इधर बिखर गया, एक इधर बिखर गया। तो ये जो था ये विथ एनर्जी के साथ था, ये जो कोलिजन था ये किसके साथ था सर, विथ एनर्जी के साथ। तो आप क्या कहोगे, ये हुआ कोई टकराना, ये कहां से, ये तो लप्पू सा टकराना था, कोई टकराया ही नहीं, कुछ हुआ ही नहीं। <coughs> मेन टकराना तो ये हुआ। तो ये है मेन कोलिजन, ये है मेरा इफेक्टिव कोलिजन, ये मेरा इफेक्टिव कोलिजन नहीं है। बात समझ रहे हो क्या कहना चाह रहा हूं?
कहना यह चाह रहा हूं, जब भी कोलिजन होगा certain amount of energy with sufficient amount of energy उनके पास होनी चाहिए, तभी वो कोलिजन को मान्यता दी जाएगी, नहीं तो वो कोलिजन को मान्यता नहीं देंगे। और ये मैंने आपको पढ़ाया भी है। अब आ जाओ जरा chemistry के ऊपर, अब आ जाओ chemistry के ऊपर, अब आ जाओ chemistry के ऊपर जरा। याद करो, यहां रिएक्टेंट था, यहां प्रोडक्ट था। याद करो, याद करो, याद करो वो दिन जब मैंने ये पढ़ाया था। ए पढ़ाने वाला दिन याद करना, ठीक है, नहीं तो तुम कोलिजन याद करने लगो कि मैं टकराया था उससे, वो दिन मेरी सबसे बड़ी भूल थी, ऐसा नहीं, ठीक है। ये देखो, ये ग्राफ बनाया था मैंने आपको। <clears throat> अरे याद कर रहे हो भैया, इसको याद करना है, ठीक है। कहोगे हाँ सर इसी को कर रहे हैं, आप भी कहाँ लगे हो। ये देखो, और ये याद आया था ऊपर कौन सी एनर्जी थी, इसको अपन ने नाम दिया था थ्रेशोल्ड एनर्जी। क्या नाम दिया था? Threshold energy. हमने ये कहा था जिन भी सर सारे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल कोलाइड करेंगे, सब कोलाइड करेंगे, कोई भी नहीं बचेगा सर, एक भी नहीं बचेगा, लेकिन उस कोलिजन के साथ ये सारे मॉलिक्यूल्स हैं हमारे, लेकिन कोलिजन तब मान्य रखा जाएगा तब वो कोलिजन हो और उन मॉलिक्यूल के पास कौन सी एनर्जी हो सर? थ्रेशोल्ड एनर्जी, मतलब मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी तो होनी चाहिए, मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी होनी चाहिए कोलाइडिंग मॉलिक्यूल के पास, कोलाइडिंग मॉलिक्यूल के पास, तब जाके हम उसको क्या कहेंगे? इफेक्टिव कोलिजन। क्या कहेंगे सर? इफेक्टिव कोलिजन। क्या कहेंगे? इफेक्टिव कोलिजन। यह बात आपको हमेशा पता होनी चाहिए, कोई दिक्कत तो नहीं कि रिएक्टेंट मॉलिक्यूल जो है वो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को अगर प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना है तो पहली कंडीशन है कोलिजन होना चाहिए, और वो कोलिजन कैसा होना चाहिए? इफेक्टिव। इफेक्टिव के लिए उनके पास मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी होनी चाहिए, और वो एनर्जी कौन सी है? थ्रेशोल्ड एनर्जी। कौन सी एनर्जी है सर जी? Threshold energy. समझ में आया इफेक्टिव कोलिजन? कोई दिक्कत तो नहीं है कि सर वो कोलिजन जिसके पास वो मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी हो जिससे वो किसमें कन्वर्ट हो सके? प्रोडक्ट में, उन सारे कोलिजन को कहते हैं अपन इफेक्टिव कोलिजन। क्या कहते हैं sir ji? Effective collision, effective collision. बात समझ गए? अभी तो मैं आपको यह भी बताऊंगा प्रॉपर ओरिएंटेशन भी चाहिए है। अभी तो हमने कहा कोलिजन होना चाहिए with proper amount of energy, that is known as the क्या आपका इफेक्टिव कोलिजन। अच्छा ये थ्रेशोल्ड एनर्जी होता है, अपन ने पहले पढ़ चुका है। The minimum amount of energy that must be possessed by the reactant molecule to make the collision effective is called threshold energy. यही बात कहिए। और अगर आपको याद हो तो एक चीज और पढ़ाई थी मैंने, क्या पढ़ाई थी सर? इसको कहते थे इंटरनल एनर्जी, क्या कहते थे सर इसको? इंटरनल एनर्जी कहते थे क्या नहीं? और सर इसको क्या कहते थे ये आपको बताना है। ये वाली एनर्जी जो थी, इस एनर्जी को क्या नाम दिया गया था, ये एनर्जी आपको बताना है कमेंट सेक्शन में। सर मेरी आपसे बात हुई थी भैया कमेंट सेक्शन को लेके, <clears throat> कमेंट सेक्शन में आपको बताना है ये एनर्जी क्या होगी सर, ये वाली एनर्जी के बारे में बताइए जरा करके तो बताओ ये एनर्जी कौन सी है। ये एनर्जी बड़ी अनिवार्य है, जल्दी बताइए ये एनर्जी कौन सी होगी। ठीक है, कमेंट सेक्शन में चाहिए मेरे को, बहुत इंपॉर्टेंट एनर्जी है, internal energy plus that energy जो अपन को यूज हो रही है, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। चलिए सर अब आगे देखिए, effective collisions are those collisions that leads to the formation of the product. Sir अगर इफेक्टिव कोलिजन नहीं होगा आपका प्रोडक्ट नहीं बनेगा, ये बात मान लीजिए। इफेक्टिव कोलिजन अनिवार्य है, इफेक्टिव कोलिजन से ही क्या बनेगा सर जी? प्रोडक्ट। क्या बनेगा सर? प्रोडक्ट। तो इफेक्टिव कोलिजन पहली प्रायोरिटी है, इफेक्टिव नहीं हो रहा दिक्कत आ जाएगी। क्या आ जाएगी सर? दिक्कत आ जाएगी, बहुत ज्यादा दिक्कत आपको देखने को मिलेगी। चलो तो ये तीन पॉइंट और है, वो दो पॉइंट हो गए थे, फटाफट नोट डाउन करेंगे, जल्दी जल्दी नोट डाउन करेंगे। हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं, पक्का क्लियर है बातों को लेके? चलिए बहुत शानदार, बहुत बढ़िया, क्लियर है। अच्छा एक बार ये डायग्राम बना लो, स्लो फास्ट, ये देख लो। अरे इसकी तो आंखें ही नहीं दिख रही हैं, ठीक, कोई दिक्कत तो नहीं। चलो इसको क्लियर कर दूं, फिर एक बार उसका भी स्क्रीनशॉट ले लेना। लो ले लो इसका स्क्रीनशॉट भी, जल्दी स्क्रीनशॉट लो, जल्दी जल्दी। हो गया। चलो अब देखो, हाँ अब बात आती है इफेक्टिव कोलिजन। अभी मैंने क्या बोला सर, इफेक्टिव कोलिजन क्या है? ये देखो यार, ये पेन बार बार ना घूम जाता ना, बहुत गुस्सा आती है। चलो अभी मैंने क्या बताया बेटा आप लोग को, इफेक्टिव कोलिजन मतलब, अरे सर आपने अभी तो बताया इफेक्टिव कोलिजन मतलब कोलिजन होना चाहिए अच्छा वाला, और कोलिजन के साथ with sufficient amount of energy होनी चाहिए, सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी होनी चाहिए। ठीक है, तो सर क्या कोलिजन कोई सा भी हो चल जाएगा क्या? मैंने कहा कोई सा भी मतलब, कहते हैं सर कोलिजन तो कई साइड के हो सकते हैं ना, सीधा टकराना, टेढ़ा टकराना, उल्टा टकराना, पीछे से टकराना, आगे से टकराना, ऊपर से टकराना, नीचे से टकराना, टकराना ही टकराना, क्या हर टकराना कोलिजन में काउंट हो जाएगा इफेक्टिव में? मैंने कहा नहीं यार, मैंने कहा नहीं, प्रॉपर ओरिएंटेशन वाला चाहिए। सर ये क्या होता है, प्रॉपर ओरिएंटेशन क्या होता है?
ये क्या होता है प्रॉपर ओरिएंटेशन वाला? मैंने कहा अब भी बताता हूं प्रॉपर ओरिएंटेशन वाला। चलो एक सपोज एक गाड़ी है, ठीक है, चलो अपन गाड़ी बनाते हैं। कौन सी गाड़ी बना दी सर आपने, है ना? बच्चे ये बोलेंगे सर कौन सी गाड़ी है, ये गाड़ी बताओ पहले आप। अब तो ठीक है गाड़ी, ठीक है, ठीक है, ये गाड़ी ठीक है, हाँ। <clears throat> अब यहां से एक और, कुछ लोग कहेंगे सर नैनो ही बना रहे हो क्या सारी? <laughs> ये देखो, ठीक है। अब अगर ये दोनों गाड़ी फुल स्पीड में आपस में टकरा जाएं, क्या होगा सर? क्या होगा सर? सर कुछ नहीं, एक्सीडेंट हो जाएगा। मैंने कहा अरे यार एक्सीडेंट तो हो जाएगा, आपस में जब ये टकराएंगी sir fully damage, fully damage. क्या कोलिजन है? हाँ सर कोलिजन है, तगड़ा कोलिजन है सर। दोनों हाई स्पीड में भी थी, देखिए सर इसकी स्पीड भी तगड़ी थी और इसकी स्पीड भी तगड़ी थी, और स्पीड टू स्पीड तगड़ी में आपस में सामने से कोलाइड कर गए। देखिए हालत खराब हो गई, बोनट वोनट सब निकल गया है। वो तो एक साइड से दिख रहा, दूसरे साइड से देखेंगे बिखर गई होगी। मतलब आप समझ रहे हैं, जब हेड टू हेड कोलिजन होता है सर सुपर कोलिजन होता है। क्या होता है? सुपर कोलिजन होता है, एक तरफा कोलिजन होता है, एक तरफा बोले तो झकास एकदम। ये देखिए, at high speed collision between a car and another will result in permanent change and the configuration of each vehicle will be distracted, sorry, drastically altered. Sir निपट जाएंगे पूरा, दोनों में चेंजेस आ जाएंगे। गाड़ी जाएगी सर्विस सेंटर सर, या तो इंश्योरेंस हो या तो जेब भरी हो, तभी काम हो पाएगा, नहीं तो काम नहीं हो पाएगा, दिक्कत बहुत बड़ी हो जाएगी। तो यही कोलिजन हमें चाहिए होता है सर, इसी को कहते हैं हम हमारा कौन सा सर, इफेक्टिव कोलिजन। कोलिजन में जान थी सर, कोलिजन में आन थी। ऐसा ये कोलिजन कैसा था, ये ऐसा समझो, ये दोनों रिएक्टेंट मॉलिक्यूल, ये कह रहा है मार डालूंगा, ये भी कह रहा है मार दूंगा, और दोनों आपस में टकरा गए, बूम। क्या हो गया सर, बूम, धम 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 धम, ये वाली चीजें सामने आमने हो गई। आप क्या करोगे, आप बताओ क्या कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते। तो ये, <coughs> ये वाला कोलिजन आपको चाहिए था, समझ रहे हैं, इसी को कहते हैं इफेक्टिव कोलिजन। इसी तरीके का कोलिजन आपके इफेक्टिव होंगे और यही आपके क्या बनाएंगे, प्रोडक्ट बनाएंगे। साथ ही साथ इनके पास सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी भी थी, सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी भी थी। पढ़िए, In the same way the collision between the reactant molecule are effective only when they acquired a definite amount of energy. Sir हमेशा याद रखिए इफेक्टिव कोलिजन जो रहेगा वो दो चीजों पे डिपेंड करेगा हमेशा। सर बता दो ना कौन सी दो चीजें हैं। इफेक्टिव कोलिजन जो है दो चीजों पे डिपेंड करेगा। देखिए कौन कौन सी। पहली प्रॉपर ओरिएंटेशन, प्रॉपर ओरिएंटेशन और दूसरा सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी। ठीक है, किस पे सर? पहला प्रॉपर ओरिएंटेशन पे टकराना चाहिए और सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी। अगर आपके पास ये दोनों चीजें हैं, अगर आपके पास ये दोनों चीजें हैं तो सर आपको कोई नहीं रोक सकता। क्या करवाने से? प्रोडक्ट को फॉर्म करवाने से कोई भी नहीं रोक पाएगा, कोई भी नहीं रोक पाएगा, इतनी गारंटी मैं आपको देता हूं। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और आगे की तरफ चलेंगे और देखते हैं सर ये तो इफेक्टिव हो गया, मतलब यही कोलिजन हमको चाहिए है, चाहिए है। चलो फटाफट नोट डाउन करेंगे, जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी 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 नोट डाउन करेंगे सर, जल्दी। कोई भी दिक्कत हो तो बताइए, जल्दी करेंगे जल्दी। चलिए हो गया ये क्लियर। चलो सर इसको हटाएं, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी। हो गया, ये कारवार मत बनाना है, ठीक है, वो तो बताने के लिए था। चलो अब ये देखो सर, इन इनइफेक्टिव कोलिजन, मैं कह रहा हूं इनइफेक्टिव, इनइफेक्टिव कोलिजन, ठीक है, क्या है इनइफेक्टिव कोलिजन, ध्यान से समझना। अब देखो ये कार दिख रही है, ये वाली कार सीधे खड़ी है। आ, अरे यार ये तो बनेंगी नहीं, मुश्किल है मुझसे, है ना, इतनी तगड़ी ड्राइंग अपनी है नहीं। कहोगे पहली बात तो सर ये बताओ कार कौन सी है, हम भी नहीं समझ पा रहे कौन सी कार है। मैंने कहा भाई मेरे को भी वही लग रहा है कि कौन सी कार है, बस कार है ये मान लो तुम लोग। कहोगे ये कौन सी बात होती है सर, कोई भी कार। <laughs> चलो अब एक कार कैसे खड़ी है, एक कार ऐसे में खड़ी है, ऐसे में कैसे बनाएंगे, समझ जाना तुम तो यार, ज्यादा ही बड़े में हो जाएगी, ज्यादा ही उसमें हो जाएगी। रुको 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 रुक जाओ। आ, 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 वो भी ऐसे। लेट सपोज ये वाली जो कार है ना वर्टिकल खड़ी है। अरे यार अब इसको मैं कैसे वर्टिकली बताऊं, आ, आ, आ।
इसको ऐसा कर देते हैं, कहोगे सर ये तो आपने ऊपर चढ़ा दी गाड़ी, लेकिन लेट सपोज मान लो, मान लो, मान लोगे ना, मान लोगे, मान लोगे कि नहीं मानोगे ये बताओ पहले, रुक जाओ फिर। कहोगे सर क्या चल रहा है आपकी कार के साथ? <laughs> टेरेन टेरेन, रुको उसको सही डायरेक्शन में लेके चलते हैं अपन। ये ये रोड था, ये इस वाले रोड से जा रही थी। कहोगे सर कौन सी कार लेके जा रहे हो? ये इस वाले रोड से जा रही थी, ठीक है, और ये एक रोड इधर से था, बीच में वो था। तो मान लो ये जाके इससे भिड़ गई, मतलब सामने वाली कार वर्टिकल थी, ये वर्टिकल कार, ये दिख रहा है वर्टिकल, और ये वाली जाके इस पे भिड़ी, तो इतना ज्यादा इफेक्ट नहीं मारा गाड़ी को। लेकिन जो पिछला वाला था सर पुर्जे पुर्जे हिला दिए, तो सामने कोलिजन था एकदम। कैसा कोलिजन था? सामने। तो सर यही वाली बात है, ये स्टॉप कार खड़ी हुई थी और इसने जाके उसको हिट कर दिया, प्रॉपर एनर्जी नहीं थी। क्या कहते हैं सर? प्रॉपर एनर्जी भी नहीं थी, गाड़ी स्लो थी। Second point sir, second point पहला क्या था तो? अरे तो बाबू पहला ओरिएंटेशन था ना, प्रॉपर ओरिएंटेशन भी नहीं था। क्या करोगे? प्रॉपर ओरिएंटेशन भी नहीं था, प्रॉपर एनर्जी भी नहीं थी, प्रॉपर ओरिएंटेशन भी नहीं था। और अगर दोनों नहीं था तो क्या इफेक्टिव होगा? क्या इफेक्टिव होगा? नहीं सर, क्यों इफेक्टिव होगा? फिर तो इफेक्टिव है ही नहीं, ये तो इनइफेक्टिव कोलिजन है, ये तो इनइफेक्टिव कोलिजन है। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? ये तो इनइफेक्टिव कोलिजन है। बात समझ गए? ये वाली चीज आपको पता होनी चाहिए। देखो, when a car having strong bumper collides with another car at low speed, low speed पे टकराया, no real damage is done due to collision. और अगर रियल डैमेज नहीं डन हुआ, कुछ चेंजेस नहीं हुआ, चेंजेस नहीं हुआ तो प्रोडक्ट में बनेगा ही नहीं। Similarly low energy collisions won't result in reaction. जब एनर्जी कम होती है और तब कोई कोलिजन होता है तो भैया वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं होते। सर ये दो बात बस याद रखिएगा कोलिजन के लिए, अगर आपका प्रॉपर ओरिएंटेशन नहीं है तो काम नहीं हो पाएगा, या फिर आपकी प्रॉपर एनर्जी नहीं है तो भी काम नहीं हो पाएगा। और अगर दोनों प्रॉपर है तो भैया फिर तो कहलाएगा कौन सा? इफेक्टिव। लेकिन इफेक्टिव वाला भी नहीं है तो इस पर मत लिखो, नहीं तो कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा। पक्का बात क्लियर है? नोट डाउन करो, जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी जल्दी जल्दी। समझ में आया इनइफेक्टिव कोलिजन? लो एक बार ऐसा ले लो, जल्दी लो इसका स्क्रीनशॉट। <coughs> जल्दी जल्दी जल्दी, चलो हो गया, चलो आगे बढ़ेंगे। ये देखो सर, अब आपको एक वो दिखाते हैं, एक क्वेश्चन दिखाते हैं कैसे होता है कोलिजन, इफेक्टिव कोलिजन क्या है। सर देखो एक रिएक्शन हो रही है, H2 अपना hydrogen plus I2 iodide gives 2HI, मतलब हाइड्रोजन आयोडाइड बना रहा है। क्या बना रहा है? हाइड्रोजन आयोडाइड। अब देखो कोलिजन नंबर वन, पहले तो कोलिजन देखेंगे। कोलिजन नंबर वन, एक तो ऐसा हो रहा है, हाइड्रोजन होगा ऐसा और ये आयोडीन होगा, ठीक है, एक मॉलिक्यूल ये रहा, और दूसरा मॉलिक्यूल देखना, दूसरा मॉलिक्यूल देखना कितना बढ़िया है, ये हाइड्रोजन होगा और ये अपना आयोडीन होगा, बस। अब इन दोनों को टकराइए, इन दोनों को अब टकराइए, जैसे ही ये दोनों टकराएंगे क्या कोई इफेक्टिव कोलिजन होगा? कोई इफेक्टिव कोलिजन होगा क्या? नहीं होगा सर। तो ये वाला इफेक्टिव कोलिजन नहीं है, क्योंकि प्रॉपर ओरिएंटेशन नहीं है, ये ऐसा है, ये ऐसा है और टकरा रहा है। ये वही वाली बात हो गई जो अभी हुआ था। क्या ये इफेक्टिव है? नहीं सर, ये तो इफेक्टिव कहीं से नहीं होगा। ये पहला जो कोलिजन है सर, कोलिजन तो है, कोलिजन नंबर वन तो है, लेकिन ये हमारा प्रोडक्ट नहीं बनवा पाएगा सर। सर ये हमारा प्रोडक्ट नहीं बनवा पाएगा। मैंने कहा ठीक है भाई, नहीं बनवा पाएगा तो अब मैं क्या करूं, घर से थोड़ी लाऊंगा, हटाओ अलग, कोई दिक्कत की बात थोड़ी है, कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, पक्का? कोई प्रॉब्लम तो नहीं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं, ठीक है, पक्का ये वाला इफेक्टिव कोलिजन नहीं है, ठीक है, पक्का। सेकंड देखो, सेकंड देखो, सेकंड देखो, बताऊं सेकंड, चलो सेकंड देखो, नहीं पहला वाला ग्रीन वाला है ये, ठीक है, ये पहला वाला है, इसको मैंने ऐसा कर दिया, ठीक है। अब दूसरा देखो, ये ये वाला, क्या ये कोलिजन इफेक्टिव है? नहीं सर, ये भी नहीं है। क्यों नहीं है सर? ये तो हो सकता था ना, ये तो हेड टू हेड है सर, ये उल्टा है। आपकी गाड़ी मानो रिवर्स आ रही है, आपकी एक गाड़ी रिवर्स लेके जा रहे हो, वहां से दूसरी भी रिवर्स आ रही है, क्या रिवर्स में स्पीड होती है क्या? नहीं होती सर रिवर्स में, तो उल्टे टकराने पे कुछ होगा क्या? नहीं होगा सर, कुछ भी नहीं होगा सर, इसमें भी कुछ नहीं होगा। तो ये था कोलिजन नंबर टू। क्या था सर? कोलिजन नंबर टू, और ये भी इफेक्टिव कोलिजन नहीं है, ये भी इफेक्टिव कोलिजन नहीं है। कौन सा था? कोलिजन नंबर टू। कौन सा था सर जी? कोलिजन नंबर टू। आप क्या करें सर, ये भी नहीं है। फिर मैंने कहा आप क्या करें सर, कैसे बनाएं, कैसे बनाएं, कैसे बनाएं, कैसे बनाएं। चलो मैंने कहा अभी बता देंगे, टेंशन क्यों ले रहा हूं, बहुत ईजी है, बहुत ज्यादा ईजी है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पक्का स्क्रीनशॉट लो पहले, जल्दी स्क्रीनशॉट लो, <coughs> जल्दी स्क्रीनशॉट लो, जल्दी स्क्रीनशॉट लो। देखो कंप्रेस कर दिया, अभी अभी कंप्रेस कर दिया क्योंकि मेरे को अभी और भी इफेक्टिव कोलिजन्स दिखाने हैं, ठीक है। चलो अब आता है थर्ड वाला, थर्ड वाला आ जाओ, थर्ड वाला क्या है sir? Collision number three, collision number three. अब देखो सर, सर एक काम करते हैं, ये जो पहला वाला है ना इसको लेटा देते हैं। सर पहली बात तो गलत ले लिया आपने साइन, सॉरी कलर गलत ले लिया है आपने, क्योंकि पहले वाले का कलर ऐसा है, ये देखो ये दिख रहा है। और अब दूसरा वाला खड़ा हो गया भैया, दूसरा वाला कहता मैं ऐसे आएगा, मैं ऐसे आएगा, मैं ऐसे आएगा। मैंने कहा ठीक है भाई आजा। अब ये दोनों टकराएंगे, क्या ये कोई फायदा हुआ? नहीं सर। सर पहले क्या हो रहा था, पहले एक ऐसा था और एक ऐसा आके टकरा था तो कोई इफेक्टिव नहीं था। अब क्या हुआ, ये हो गया, क्या ये इफेक्टिव है? सर एक ही तो चीज है, बस ओरिएंटेशन बदल गए, बस ओरिएंटेशन बदल गए, तो ये भी इफेक्टिव कोलिजन नहीं है सर, ये भी इफेक्टिव कोलिजन नहीं है सर। हमने कहा ठीक है सर कोई दिक्कत की बात नहीं है, ये तीसरा कोलिजन है जो भी इफेक्टिव नहीं। <clears throat> चलो स्क्रीनशॉट लो जब तक मैं इसको छोटा करता है। सर छोटा क्यों कर रहे हो? क्योंकि बेटा बहुत सारे बनाने हैं। ये वन है, है ना, नहीं ये टू है, रुक जाओ बढ़िया अरेंज करेंगे। ये वन है, देखो कितना बढ़िया दिख रहा है, ये वन ये टू, ठीक है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं। चलिए अब भैया अब आता है कोई और कोलिजन। पहले ये वाला स्क्रीनशॉट लो, जल्दी स्क्रीनशॉट लो, जल्दी लो, जल्दी लो। चलो हो गया, अब इसको भी लेके चलो। मतलब भैया आप थोड़ी बचेंगे, आप भी जाएंगे, निपटेंगे तो आप भी। चलो ये तीसरा है, ये तीसरा दिख रहा है, समझ में तो तीनों आ रहे होंगे कि तीनों के तीनों इफेक्टिव कोलिजन नहीं है सर। अब देखो अब कौन सा आता है सर, आएगा इफेक्टिव कोलिजन के नहीं आएगा? मैंने कहा भैया देख तो मैं भी रहा हूं, कोशिश तो मैं भी कर रहा हूं, ये तो नहीं कि बैठा हुआ हूं। कोलिजन नंबर फोर, कोलिजन नंबर फोर। चलो सर, सर आ जाओ, ये एच, ये आई, ठीक है। दूसरा ले आते हैं सर, ये एच, ये आई, ठीक है। अब टकराओ, अब टकराओ सर, सर अब टकराओ। हाँ क्या ले लिया? अच्छा एक बात बताऊं, अपन ने थोड़ी सी गलती कर दी। क्या गलती कर दी सर? सर क्या गलती कर दी बेटा? सब में मैंने एच आई लिख दिया है, बल्कि पता है क्या होना था, थोड़ी सी गलती हो गई है, थोड़ी सी गलती हो गई है, थोड़ी सी गलती हो गई है। क्या गलती हो गई है बताता हूं, बताता हूं, बताता हूं, बताता हूं। ये एच होगा बेटा और ये जो है ना ये आई होगा। सब में ये गलती कर दी। अभी तो अपन रिएक्टेंट वाले पे ही हैं, अभी तो अपन रिएक्टेंट वाले पे ही हैं, तो ये वाला एच वाला मॉलिक्यूल, ये आई वाला मॉलिक्यूल है, इन्हीं के बीच में तो कोलिजन हो रहा है यार। जल्दबाजी में ये गलती हो गई बहुत बड़ी। चलो कोई नहीं, पता चल जाता है तो फिर तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, पता चलना इज इंपॉर्टेंट है। सब सही हो गए, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा कुछ बहुत बड़ी गलती नहीं थी। आप ये ना सोचे कि बहुत ज्यादा गलती हो गई अपन से, ऐसा नहीं है। आ, ये एच, ये एच और <clears throat> ये आई, ये आई, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं। हाँ अब सारे करेक्ट हो गए। ये एच का मॉलिक्यूल, ये आई का, ये एच का, ये आई का, ये एच का, ये आई का, आपस में कोई भी कोलिजन सही नहीं हुआ। यहां समझो सर, यहां भी मेरे को एकदम से यहां समझ में आया, मैं सोचा हो क्या रहा है यार, ये कुछ तो गलत कर रहे हैं अपन, तो मेरे को याद आया कि अरे यार अपन ही गलती कर रहे हैं। ये देखो <coughs> आप देखो ये कोलिजन, हाँ सर अब हो रहा है हेड ऑन हेड कोलिजन। ये वाला, ये एच, ये आई और धम, ये एच, ये आई धम, देखिए आपस में टकराएंगे सर, आपस में टकराएंगे अब ये, और जैसे ही आपस में टकराएंगे ये वाले बॉन्ड टूट जाएंगे। ये वाले बॉन्ड टूटे तो सर एक मॉलिक्यूल बन गया एच आई का, ओहो, और ये मॉलिक्यूल बन गया एच आई का। देखिए दो मॉलिक्यूल तैयार हुए क्या नहीं सर? यही वाला कोलिजन था जिसको अपन कहते हैं इफेक्टिव कोलिजन। ये एक एच आई बन गया, ये एक एच आई बन गया, और इसी के बदौलत बोल दिया अपन ने दो एच आई, ये हो गया। सर देखिए सामने सामने कोलिजन हुआ है प्रॉपर ओरिएंटेशन पे और प्रॉपर अमाउंट ऑफ एनर्जी पे, इसी को कहते हैं इफेक्टिव कोलिजन। ये था सर हमारा इफेक्टिव कोलिजन, कोई दिक्कत? इसी को कहते हैं इफेक्टिव कोलिजन। और इफेक्टिव कोलिजन के लिए दो चीजें चाहिए, फिर से लिख रहा हूं भैया, प्रॉपर ओरिएंटेशन। क्या चाहिए? प्रॉपर ओरिएंटेशन। और दूसरी बात, दूसरी कोई बता दो तो मैं और मान जाऊंगा, अरे बहुत बढ़िया मान जाऊंगा सर। दूसरी sir sufficient amount of energy, sufficient amount of energy. Sir ये है आपका कोलिजन नंबर फोर, ठीक है। बस ये याद रखना, थोड़ी सी वो मिस्टेक हो गई थी क्योंकि ये एच ये आई इफेक्टिव कोलिजन नहीं है, ये एच ये आई इफेक्टिव कोलिजन नहीं है, ये एच ये आई इफेक्टिव कोलिजन नहीं है, ये एच ये आई इफेक्टिव कोलिजन, तभी आपका देखिए प्रोडक्ट बन गया है। तो ये आपको थोड़ा पता होना चाहिए था, कोई दिक्कत तो नहीं। अच्छा एक चीज और, थोड़ा सा आप लोग को क्लियर नहीं दिख रहा हो तो इसको थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि ये आपको पता होना चाहिए सर, इंपॉर्टेंट है ये चीज, ठीक है। और ऊपर वाले को थोड़ा छोटा कर देते हैं, कुछ ज्यादा बड़ा हो गया है, ये देखिए, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं। ये पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, इस वाले को तो हटा भी देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। चलो ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए था, ये मेरे को बताना था आपको, चारों तरीके के कोलिजन्स इस तरीके से आपको होते हैं। और इफेक्टिव कौन सा, ये प्रोडक्ट कौन बनाएगा, ये, ये तीनों प्रोडक्ट फॉर्म नहीं करेंगे ना, इसमें प्रोडक्ट होगा, लिख भी देता हूं प्रोडक्ट, इसमें भी प्रोडक्ट और इसमें भी प्रोडक्ट नहीं है, कोई दिक्कत, तीनों में प्रोडक्ट्स आपके नहीं है, पक्का क्लियर है, कंफर्म। चलो आगे चलो, जल्दी आगे चलो, स्क्रीनशॉट लो फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी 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 सर, जल्दी करना है, जल्दी करना है, समय नहीं है, हो गया। चलो ये देखो सर, फैक्टर्स अफेक्टिंग, देखो फैक्टर्स अफेक्टिंग इफेक्टिव कोलिजन, यही मैंने बोला।
इफेक्टिव कोलिजन को कौन कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं। अब आ जाओ, the collision that leads to the formation of product are called effective collision. The factors that governs the number of active collisions are. अब भैया मैंने आपको यही बोला, वो कोलिजन, सबसे पहली बात तो कोलिजन होना चाहिए, फिर कोलिजन में भी कौन से कोलिजन होने चाहिए सर? इफेक्टिव कोलिजन, क्योंकि यही वो कोलिजन्स हैं जो आपका क्या फॉर्म करेंगे? प्रोडक्ट। जो आपका क्या फॉर्म करेंगे सर? प्रोडक्ट। क्या फॉर्म करेंगे? प्रोडक्ट। इसीलिए इफेक्टिव कोलिजन अनिवार्य है। अब ये जो इफेक्टिव कोलिजन है कुछ फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। किस पे डिपेंड करता है? कुछ फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। वो फैक्टर वैसे मैं आपको अभी पीछे बता चुका हूं, कुछ फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। पहला factor sir energy factor. The colliding molecule should possess greater energy than the threshold value. Sir minimum उसके पास more than, more than threshold energy होनी चाहिए। बस बेटा ये टॉपिक दो मिनट में खत्म कर रहा है, दो मिनट में खत्म कर रहा है। मोर देन थ्रेशोल्ड एनर्जी होनी चाहिए। राइटिंग देख रहे हो, एक तरफा आ रही है भाई, लोग जलते हैं, समझ गए, बहुत शानदार। तो भैया ये वाली इफेक्टिव कोलिजन के लिए एनर्जी कैसी होनी चाहिए? ज्यादा होनी चाहिए। किससे ज्यादा होनी चाहिए? थ्रेशोल्ड एनर्जी से ज्यादा होनी चाहिए। चलिए कोई दिक्कत तो नहीं। ये था एनर्जी वाला फैक्टर, थ्रेशोल्ड एनर्जी के आसपास होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए, तभी काम हो पाएगा। अब देखिए सेकंड सर, सर ओरिएंटेशन, यही तो मैंने कहा था, ओरिएंटेशन भी मायने रखता है। At the time of collision the colliding molecule सुस, सुस नहीं होता है, should possess proper orientation. Sir एकदम कोलिजन सामने होना चाहिए, मैंने कहा था क्या नहीं कहा था? अगर कोलिजन सामने नहीं होगा, ये देखिए आपस में ये लोग नहीं टकराएँगे एकदम आमने सामने प्रॉपर एनर्जी के साथ, तो सर ये मान के चलिए इफेक्टिव कोलिजन आपको कभी देखने को नहीं मिल पाएगा। सर तो ये बात हमेशा याद रखना है, अगर आपको इफेक्टिव कोलिजन चाहिए है, चाहिए है, चाहिए है, तो क्या करना है, ये दो पॉइंट याद रखना है सर, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। चलो भाई साहब आप ऊपर चलो पहले, हम्म, इनका थोड़ा सा स्क्रीनशॉट लीजिए और फिर अपन आगे बात करते हैं फटाफट। जल्दी स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी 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 स्क्रीनशॉट लेना है। हो गया, कंफर्म कंफर्म। चलिए तो ये बात यहां पर होती है समाप्त। चलिए सर, सर अब आता है कोलिजन फ्रीक्वेंसी। अब ये क्या होता है सर समझना, इसको समझाते हैं अपन।
पता है कोलिजन फ्रीक्वेंसी सीधा सीधा इफेक्ट करता है इफेक्टिव कोलिजन को। किसको इफेक्ट करता है सर? इफेक्टिव कोलिजन को। हमने कहा यार सर कैसे कैसे समझा तो दो थोड़ा। मैंने कहा अब भी समझाता है, अब भी समझा देगा मैं इफेक्टिव कोलिजन, अब भी समझा देगा बस एक मिनट के अंदर। सर कोलिजन फ्रीक्वेंसी क्या होता है ये समझो। सर आपने फ्रीक्वेंसी तो पढ़ा है ना, फ्रीक्वेंसी पढ़ा है क्या नहीं पढ़ा है? क्या होती थी नाइन टेंथ में डेफिनेशन फ्रीक्वेंसी की? सर फ्रीक्वेंसी का मतलब होता था number of cycles per second. Sir cycle कहां से आ गई? अरे भैया ये वेव की बात कर रहा है, वेव पढ़ा है क्या नहीं पढ़ा है? हाँ हाँ ये देखो कितनी ज्यादा वेव्स एक सेकंड में प्रोड्यूस होती थी, उसी को अपन क्या कहते थे? फ्रीक्वेंसी। क्या कहते थे? फ्रीक्वेंसी। मैंने क्या कहा था? फील लेके बोलना है, फ्रीक्वेंसी। क्या कहते थे सर? फ्रीक्वेंसी। अब यहां पर क्या आ गया? कोलिजन फ्रीक्वेंसी। मतलब ये कहना चाह रहा है, ये कहना चाह रहा है क्या? Number of collisions per second. Sir ज्यादा से ज्यादा कोलिजन्स पर सेकंड होंगे तो कोलिजन फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी। और सर एक बात बताओ, मान लो अगर आपके कहीं पर 100 कोलिजन हुए, कितने कोलिजन हुए? 100, तो ये चांसेस है, मान लेते हैं उसके अंदर इफेक्टिव कोलिजन तो कम ही होंगे ना, 100 के 100 तो इफेक्टिव होंगे नहीं, 100 के 100 तो इफेक्टिव होंगे नहीं। मान लो उसमें 20 कोलिजन इफेक्टिव हुए, 20 कोलिजन इफेक्टिव हुए, ठीक है। तो एक सेकंड में कितने कोलिजन हुए सर? 100 कोलिजन। तो ये है कोलिजन फ्रीक्वेंसी, इसको Z से डिनोट करते हैं। किससे करते हैं? Z से। Number of collision per second मतलब collision frequency, that is Z। अब मान लो एक और केस लेते हैं, उसमें कोलिजन फ्रीक्वेंसी बढ़ाने वाले हैं। अब इसमें क्या करते हैं, Z इक्वल्स टू हो गया 500 कोलिजन। सर मतलब कितने कोलिजन हो रहे हैं? 500। कितनी देर में? एक सेकंड में। यहां कितने हुए थे? 100। कितनी देर में? एक सेकंड में। तो सर यहां चांसेस भी तो हैं कि इफेक्टिव कोलिजन ज्यादा होंगे। हाँ सर पक्का ज्यादा है। मान लो 10 हो गए, 100 हो गए इफेक्टिव कोलिजन। बात समझे सर, जितने नंबर ऑफ कोलिजन ज्यादा होंगे उतने ज्यादा चांस है कि इफेक्टिव कोलिजन भी ज्यादा होंगे। तो सर इफेक्टिव ये जो कोलिजन फ्रीक्वेंसी है ये बहुत काम की चीज है। Collision frequency is very very important, denoted by Z, denoted by Z. Number of collisions per second per unit volume of the reacting mixture is known as collision frequency, which is denoted by Z, and it's totally, मतलब effective collision is totally dependent on collision frequency. जितने ज्यादा टकराव उतने ज्यादा इफेक्टिव कोलिजन, और जितने कम टकराव उतने कम इफेक्टिव कोलिजन। और भैया इफेक्टिव कोलिजन का ही खेल है, क्योंकि इफेक्टिव कोलिजन ज्यादा प्रोडक्ट ज्यादा। बात क्लियर है कि नहीं? बात क्लियर है कि नहीं?
बात क्लियर है कि नहीं? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी, कोई दिक्कत तो नहीं आता। ये था कोलिजन फ्रीक्वेंसी। क्या था ये अपना कोलिजन फ्रीक्वेंसी? कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, पक्का कंफर्म? आगे बढ़े भैया, आप बोल दो तो अभी आगे बढ़ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है मेरे को तो। चलो ठीक है, ठीक। ये देखिए सर, अब अपन को derivation of rate constant in terms of collision frequency. Sir सारी कहानी वही हो रही है, देखो अब समझाता हूं मैं। सर सारी कहानी वही हो रही है। पहले अपन ने बोला कोलिजन होना चाहिए, क्या होना चाहिए? कोलिजन होना चाहिए, ठीक है। <clears throat> कोलिजन से आया अपना इफेक्टिव कोलिजन। कौन सा कोलिजन होना चाहिए? इफेक्टिव कोलिजन होना चाहिए। फिर इफेक्टिव कोलिजन से आया अपना कोलिजन फ्रीक्वेंसी, क्योंकि हमें यह पता चला जितनी ज्यादा कोलिजन फ्रीक्वेंसी होगी, क्या पता चला हमें, जितनी ज्यादा कोलिजन फ्रीक्वेंसी होगी उतने ज्यादा इफेक्टिव कोलिजन होंगे, जितने ज्यादा इफेक्टिव कोलिजन होंगे उतने जल्दी वो काय में कन्वर्ट हो जाएगा, प्रोडक्ट में। और जितने जल्दी वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गया मतलब उसका रेट कांस्टेंट या rate of reaction बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा। और यही हमें देखना है, हमें यही ड्राइव करना है। क्या ड्राइव करना है sir? Rate constant in terms of collision frequency, क्योंकि ये एक दूसरे पे डिपेंडेंसी दिखा रहे हैं, एक दूसरे पे डिपेंडेंसी दिखा रहे हैं, वही अपन को आज बात करनी है। देखिए, at a molecular level the rate of reaction is influenced by the following two factor. दो फैक्टर से rate of reaction influence हो रही है। कौन से दो फैक्टर है सर वो? मैंने कहा बता रहा हूं ना, रुक जाओ। At what extent the reactant molecule hits each other, कितने लेवल पे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल एक दूसरे से टकरा रहे हैं। मतलब पॉइंट समझ रहे हैं आप, जितने ज्यादा टकराएंगे उतने ज्यादा चांस है rate of reaction के बढ़ने के, लेकिन जितना कम टकराएंगे उतने कम चांसेस है rate of reaction बढ़ने के। हमने कहा ठीक है सर, ओके। और कुछ? What proper of the colliding molecule have sufficient energy to overcome the activation energy barrier. भैया वो ये कह रहा है कि कोलाइडिंग मॉलिक्यूल के पास, कितने कोलाइडिंग मॉलिक्यूल के पास वो एनर्जी है कि भैया वो किसको अटेन कर सके, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी को, सॉरी थ्रेशोल्ड एनर्जी को बाय अटेंडिंग activation energy, और किसमें कन्वर्ट हो सके, प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो सके, वो अपन को बात करनी है। और indirectly there are various ways through the which we can increase the extent and frequency of collision and concentration of reactant, pressure and temperature. ये वो फैक्टर्स हैं जिनको चेंज करने से हम इन दोनों फैक्टर्स को अचीव कर सकते हैं, और अगर ये दो फैक्टर अचीव हो गए तो फिर हम डायरेक्टली किसको इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, रेट कांस्टेंट को।
किसको सर जी? रेट कांस्टेंट को। और यह बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो अपन को ये देखनी है। सर ये वाला जो पेज है इसको सिर्फ समझने की बात थी, इसमें पेपर से कुछ भी नहीं पूछने वाला है। ये वाले पेज से पेपर में कुछ भी नहीं पूछने वाला है। ऑल्दो ये चार्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ऑल्दो ये चार्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट है, <coughs> फिर भी फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी, नोट्स में इंक्लूड तो करना पड़ेगा, जल्दी स्क्रीनशॉट लेंगे। हो गया, चलो <clears throat> चलिए। अब अगर आपको थोड़ा बहुत याद हो तो अरेनियस ने एक इक्वेशन दी थी, क्या दी थी sir? K equals to A E A की पावर आर टी दिया था कि नहीं दिया था? ये एक फॉर्मूला दिया था उसने। अब समझो, इसी को समझना बहुत इजी है। सर ये जो ए है ना, इसको क्या नाम दिया था मैंने? या तो अरेनियस फैक्टर या फिर <coughs> क्या दिया था? प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर। क्या दिया था मैंने इसको नाम? Pre exponential factor. क्या बोला था सर? Pre exponential factor. और पता है ये दो चीजों पे डिपेंड करता है सर, दो चीजों पे डिपेंड करता है ये, दो चीजों पे। एक ओरिएंटेशन फैक्टर, दूसरा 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 कोलिजन फ्रीक्वेंसी। कोलिजन फ्रीक्वेंसी कौन सर, किस पे करता है? Collision frequency. मैंने कहा ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। किस पे करता है? Collision frequency. ओरिएंटेशन फैक्टर्स को हम डिनोट करते हैं पी से, और कोलिजन फ्रीक्वेंसी को अभी हम डिनोट करते हैं जेड से। मतलब इनडायरेक्टली अगर आप बोलो तो सर जो ए है वो किसके बराबर है? P इंटू जेड। किसके बराबर है सर? P into Z. हमने कहा अच्छी बात है। पी मतलब, अब समझो ना सर, खुद समझो सर, अगर आप देखो तो पहली बात तो हमने बोला नंबर ऑफ कोलिजन ज्यादा होने चाहिए, नंबर ऑफ कोलिजन ज्यादा मतलब कोलिजन फ्रीक्वेंसी हो गया। और अगर मान लो आपने 100, देखो number of collision, collision frequency की बात कर रहे हो ना, तो कोलिजन फ्रीक्वेंसी में मान लो आपने 100 कोलिजन करवाए, कितने कोलिजन करवा दिए? 100। ये टोटल नंबर ऑफ कोलिजन है, दैट इज जेड। उसमें अब प्रॉपर ओरिएंटेशन वाले, प्रॉपर ओरिएंटेशन वाले 30 बेकार निकल गए, सिर्फ 50 प्रॉपर ओरिएंटेशन वाले आए। कितने आए सर? 50 प्रॉपर ओरिएंटेशन वाले आए। मतलब कोलिजन हुए टोटल 100, लेकिन उन 100 में से प्रॉपर ओरिएंटेशन वाले कितने हुए? 50 हुए। कितने हुए? 50 हुए। तो सर यही कन्वर्ट होंगे किसमें? प्रोडक्ट में। यही 50 किसमें कन्वर्ट होंगे? प्रोडक्ट में। तो ये है अपना ए, जिसको प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर कहते हैं।
लेकिन पता उतनी देर में एक बच्चा उठा, कहता है सर एक बात बताओ, अभी तो आपने कहा था कि अगर किसी को प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना है तो एक फैक्टर और था। मैंने कहा कौन सा फैक्टर था? सर वो एनर्जी वाला तो आया नहीं, क्योंकि चलो <coughs> आपने ये बताया था दो फैक्टर होने चाहिए तभी आपका इफेक्टिव कोलिजन होता है। मानता हूं एक इफेक्टिव कोलिजन का आपने ले लिया प्रॉपर ओरिएंटेशन, लेकिन दूसरा कहां है एनर्जी वाला? मैंने कहा हाँ यार, मैंने कहा हाँ एक और होना चाहिए। क्या होना चाहिए था? एक और होना चाहिए था। क्या होना चाहिए था सर? जिसकी एनर्जी, जिसने थ्रेशोल्ड एनर्जी को टच कर लिया हो या थ्रेशोल्ड एनर्जी से ज्यादा कर लिया हो, और थ्रेशोल्ड एनर्जी को टच करने के लिए उसको किसको एब्जॉर्ब करना पड़ेगा? activation energy को। मतलब अब आप ये ढूंढिए इन 50 में से ऐसे कितने हैं जिनके पास sufficient amount of activation energy है, जिसकी वजह से वो टोटल थ्रेशोल्ड एनर्जी को अचीव कर गया। मैंने कहा ये बात भी है, ये बात भी है। तो सर अब यहां कहां लाएंगे? आपने तो ए के अंदर दो ही फैक्टर रखे, P, P into P into Z. तो मैंने कहा ठीक है ना, एक काम करते हैं ना, एक काम करते हैं ना, ले आते हैं ना ए इंटू ए। क्या हो गया सर? कोलिजन होना चाहिए और उस कोलिजन में प्रॉपर ओरिएंटेशन होना चाहिए। अब आप ये बताओ कि उसके अंदर कितने प्रॉपर ओरिएंटेशन वाले ऐसे हैं जिनके पास एक एनर्जी है, जो एनर्जी कहलाएगी सफिशिएंट activation energy. ये दिख रहा है, ये जो फिगर है ये वही होता है सर, आपको लगता नहीं है। ये देखो, ये जो मैंने इंटू किया है ना, ये वो फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल है जिनके पास sufficient amount of activation energy है, जिसके मिलने भर से ये क्रॉसेस और इक्वल टू थ्रेशोल्ड एनर्जी। बात समझ गए? ए मतलब क्या है? वो मॉलिक्यूल जिनके पास प्रॉपर ओरिएंटेशन है, और ये वो फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल हैं जिनके पास प्रॉपर एनर्जी है, और इन दोनों का सम करने से ही सीधे आप पहुंच जाते हो सर किस पे? रेट कांस्टेंट पे। यही आपकी इक्वेशन थी, देखो बगल में लिखी है। ये दोनों अगर मिल गए तो वो सारे मॉलिक्यूल किस में कन्वर्ट होंगे? प्रोडक्ट में। और जैसे ही प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गए तो sir which is equal to rate of reaction और रेट कांस्टेंट। यही इक्वेशन दी थी हमें अरीनियस भाई साहब ने निकाल के। देखिए देखिए देखिए, खुद देखिए, मैं थोड़ी बोल रहा हूं कुछ। <coughs> देखो अब यहां पर आओ, A plus B gives product, और ये जेड ए बी, याद है जेड ए बी, वो लिखा हुआ है collision frequency E minus E upon R T. Here Z A B is the collision frequency, और E minus E R T क्या है? Fraction of molecule having energy equal to और greater than activation energy.
बात समझे? उस टाइम पे ये फॉर्मूला कहां से आया था वो आज पता चला, वो आज पता चला। लेकिन सर वो फॉर्मूले पे तीन नंबर का क्वेश्चन पक्का था, इसलिए मैंने कहा भैया ये बाद में डिस्कस करेंगे कहां से आया, अभी तो ये देखो कि क्या आया, और आज वो क्लियर कर दिया। ठीक है, समझ में आ गया? ए के अंदर क्या था? P into Z, P means orientation factor, Z मतलब कोलिजन फ्रीक्वेंसी। लेकिन अभी भी आप कंफर्म नहीं कर सकते थे क्योंकि एक फैक्टर गायब था जिसका नाम था एनर्जी, सफिशिएंट एनर्जी, और वो अपन ले आए Z की मदद, सॉरी ई ए की मदद से। ये वाले को अपन कहते हैं वो एनर्जी वाला फैक्टर या फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल। तो ये हो गया भैया आपका ड्राइव, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। I think इतनी बात पूरी हो गई होगी आपकी क्लियर, पक्का, कोई दिक्कत तो नहीं, कंफर्म। चलो स्क्रीनशॉट मारो जल्दी, फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी स्क्रीनशॉट लो। हुआ, हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो ये लीजिए sir, limitations of collision theory, limitations of collision theory. ठीक है, चलिए देखते हैं limitations of collision theory. In collision theory it is assumed that atom और molecule are likely to hard sphere and structure aspect of not taking in account. भैया सिंपल सी बात कह रहा है, इसने कहा आपने हर मॉलिक्यूल को क्या मान लिया था, स्फीयर मान लिया था, जबकि आपने उनके शेप नहीं लिया। फॉर एन एग्जांपल जैसे वाटर, वाटर का होता है बैंड शेप, आप उसको भी क्या मान के चल रहे हो, स्फीयर मान के चल रहे हो, तो ये बात गलत है। तो ये पहला ड्रॉबैक था कि आपने सबको क्या मान लिया भैया, स्फीयर मान लिया। क्या मान लिया, हार्ड स्फीयर मान लिया, जबकि हर मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर अलग अलग होता है। हमने कहा ठीक है। Collision theory of fails to explain high rates of chain reaction. <coughs> जितनी भी चेन रिएक्शन होती है उसमें collision theory फेल हो गई थी। चेन रिएक्शन में वो ये नहीं बता पा रही थी कोलिजन किस तरीके से हो रहा है और किस तरीके से हो सकता है। तो यहां पर भाई की जो बढ़िया सी थ्योरी थी वो हो चुकी थी फेल। अब आगे देखिए, this theory is not applicable to the heterogeneous bimolecular reaction. Heterogeneous का मतलब होता है सर जी डिफरेंट, हेट्रोजेनस का मतलब होता है सर जी डिफरेंट। डिफरेंट बोले तो सर मान लो एक मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल आपका गैस है और दूसरा मॉलिक्यूल आपका लिक्विड है, तो ये थ्योरी यहां पर फेल हो जा रही थी, क्योंकि ये जो भी बात कर रहे थे या तो गैस गैस या तो लिक्विड लिक्विड या तो सॉलिड सॉलिड। जब भी हेट्रोजेनस मिक्सचर्स आ रहे थे या बायोमोलिकुलर रिएक्शन हेट्रोजेनस हो रही थी, उस टाइम पे इनकी थ्योरी निपट चुकी थी। क्या हो चुकी थी? निपट चुकी थी, मतलब वो उनका ड्रॉबैक में चला गया। फिर आगे, This theory shows that a bimolecular reaction are always a second order reaction, but bimolecular reaction can also be a first order reaction. ये ये कहते थे कि अगर दो रिएक्टेंट है, रिएक्टेंट वन रिएक्टेंट टू, तो इनने कहा हमेशा दोनों रिएक्ट करेंगे और इनकी ऑर्डर सेकंड आएगी। लेकिन ये बात तो हम स्टार्टिंग में पढ़ चुके हैं कि आप <coughs> ऐसे सॉरी, ऐसे प्री डिटरमाइन नहीं कर सकते कि आपकी रिएक्शन सेकेंड ऑर्डर ही हो। हो सकता है कि भैया are to आए नहीं, पहले वो आर वन आर वन से ही रिएक्शन कर रहा है, तब आपको कौन सी ऑर्डर देखने को मिलेगी, फर्स्ट ऑर्डर। तो ये चीज और नहीं समझा पाए थे। For an example pseudo first order reaction पढ़िए कि नहीं पढ़िए, एक व्यक्ति पे डिपेंडेंसी ही नहीं थी। तो भैया वो ये बोल रहा था कि अगर बायोमोलिकुलर होगा तो पक्का सेकेंड ऑर्डर होगा, कभी फर्स्ट ऑर्डर नहीं होगा। तो these are the limitations of collision theory. ये पूछने के चांसेस थोड़े बहुत बन सकते हैं, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। जल्दी स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी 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 ले लो, बस ऑलमोस्ट कंक्लूड करने वाले सेशन को, हो चुका है ऑलमोस्ट काम खत्म। जल्दी जल्दी जल्दी, हो गया हो गया, चलो हटा दूं इसका और स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी। <coughs> चलिए क्लियर है। चलिए सर, तो अब बढ़ते हैं अपन आगे की तरफ, और आगे क्या है देखिए, ये है आगे। तो यहां पर आपका चैप्टर, सॉरी चैप्टर नहीं, आज का सेशन होता है समाप्त। collision theory पूरे तरीके से खत्म हो गई, बढ़िया तरीके से। मैंने कहा ना आपको बस अच्छे से देखना है, कहीं कोई डाउट हो पूछना है, और अगर चमक जाए तो एक बार लिख देना सर चमक गया पूरा, बोले तो एक तरफा मजा आ गया है बिल्कुल, ठीक है जरूर। और एक बार थम्स अप जरूर करने वाले हैं सब लोग। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, दूसरी इंपॉर्टेंट बात सर, पूरा देखना, पूरा लिखना, कॉपी पेन उठा के पूरा कॉपी लेके पूरा अच्छे से नोट डाउन करना काम की चीज है सर। बाकी मैं आपको हमेशा बोलता हूं <clears throat> टॉपर्स बदलने चाहिए, टॉपर्स बदलने चाहिए, यहां शक्ल आनी चाहिए बोर्ड एग्जाम के लिए, और अगर यहां आना है तो मेहनत करनी पड़ेगी, बिना उसके कुछ नहीं होता। सर आप जानते हैं Magnet Brains बिल्कुल आपके पीछे लगा हुआ है, दो दो चैनल से, एक इंग्लिश मीडियम एक हिंदी मीडियम। इंग्लिश मीडियम की बात करें तो भैया cbsE होता है, जिसमें मैं आपको इलेवेंथ एज वेल एज ट्वेल्थ दोनों chemistry पढ़ाता हूं, बाकी सब्जेक्ट्स भी अवेलेबल है। देखिए स्पोकन इंग्लिश, सीयूटी, एनटीएसई, ओलंपियाड जैसे कोर्सेज सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, वो भी बिल्कुल free, without any single penny, कुछ भी नहीं। फिर बात करें तो हिंदी मीडियम, हिंदी मीडियम में बात करें तो भैया cbsE वहां भी अवेलेबल है सर, जाइए फटाफट पढ़िए, सब लगे हुए हैं। UP board, Bihar board, MP board, <coughs> सारे कोर्सेज अवेलेबल है और बढ़िया तरीके से अवेलेबल है सर, बस आपको पढ़ना है। साथ ही साथ Magnet Brains आपको प्रोवाइड कर रहा है notes as well as e books, description में लिंक अवेलेबल है, जाइए उठाइए ग्रैब करिए, लेट ना हो जाओ, कहीं देर ना हो जाओ सर, बस बने रहिए, लगे रहिए और पढ़ते चलिए। और जो भी दिक्कत हो प्लीज डाउट में पूछ लीजिएगा, तो हो सकता है मैं जो कल का लेक्चर लेके आने वाला हूं उसमें इस चीज को अपन आगे फॉरवर्ड कर लेंगे, पक्का, कोई दिक्कत तो नहीं। चलिए तो कल मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.